हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं Amit Talda, आपका फ्रेंड, फिलोसोफर एंड गाइड। चलिए, मच अवेटेड वीडियो मैं लाया हूँ। काफ़ी अच्छा रिजल्ट आया है, तो काफ़ी बच्चे पास हुए हैं और वो काफ़ी बच्चे अब आगे का सोच रहे हैं, आगे का गाइडेंस मांग रहे हैं। तो फटाफट मैं उनको इस वीडियो में बहुत डिटेल में अच्छे से, प्यार से, थोड़ा सा डांट फटकार करके अच्छे से सारा गाइडेंस दूंगा। वीडियो लाइक फटाफट कर लेना, वीडियो लाइक करना मैंडेटरी है और पूरा वीडियो देखना ज़रूरी है, क्योंकि काफ़ी बच्चे कमेंट बॉक्स में वही चीज़ें पूछ रहे हैं जो वीडियो में बताई गई हैं। तो मैं of course as a professional मैं आपको कमेंट बॉक्स में रिप्लाई नहीं करूंगा, क्योंकि मैंने जो वीडियो में बताया है वो वीडियो देखी होगी तो आपको पता चल ही जाएगा। तो जो भी कमेंट बॉक्स में पूछ रहे हैं मतलब आपने वीडियो नहीं देखी है, और वीडियो नहीं देखी है तो मेरे से आप कोई भी गाइडेंस, कोई भी हेल्प आप एक्सपेक्ट मत करो, ठीक है। चलिए, तो वीडियो फटाफट लाइक करें। जो भी बच्चे मुझसे पढ़ चुके हैं, आपसे एटलीस्ट आपसे रिक्वेस्ट है कि यार आप पढ़ चुके हो, एटलीस्ट आप थोड़ा रिस्पेक्ट दिखाओ और आप पूरा वीडियो अच्छे से देखो और बहुत सारी बातें बहुत डिटेल में, सारी बारीक बारीक बातें जो आपको पता करनी है वो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। चलिए, तो let's start. सबसे पहला है जो सबसे बड़ा सवाल बच्चे पूछ रहे हैं कि सर हम अभी दिसंबर 24 एग्जाम CS PROFESSIONAL का दे सकते हैं कि नहीं दे सकते हैं, ठीक है। लाइक दबा दो अगर आपके मन में भी ये सवाल आया होगा तो। तो जो दिसंबर की लास्ट डेट थी रजिस्ट्रेशन की, that was 31 July 2024। 31 जुलाई के पहले जो भी रजिस्टर करेंगे वो ही दिसंबर में सिंगल मॉड्यूल दे सकते हैं, जो कि डेट चले गई है। अब हम अगस्त एंड में बैठे हैं, मतलब अब वो डेट निकल चुकी है, तो दिसंबर अटेम्प्ट अभी आप नहीं दे सकते। तो अब आप डायरेक्टली पहला एलिजिबल अटेम्प्ट आपका कौन सा आएगा, जून 25, ठीक है, जून 25 ही आएगा, उससे पहले आप नहीं दे सकते। काफी सारी इंफॉर्मेशन मैं आपको दूंगा, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट होगी नोट डाउन करते जाइए, क्योंकि अब आप अब आप प्रोफेशनल में आ चुके हो टेक्निकली, तो आपको ये आदत डालनी पड़ेगी, ठीक है। तो अच्छे से चीजें नोट करते जाइए, फीस, डेट्स, बहुत सारा गाइडेंस, मेरे जो ओपिनियंस हैं, बहुत सारी चीजें मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो आपको नोट डाउन करते जाए, मतलब करना बहुत जरूरी है, because बच्चे नोट नहीं करते, फिर उनका माइंड वो चीज़ फाइनलाइज नहीं कर पाता और उनको लगता है ये चीज़ अभी भी मेरी डिसाइडेड नहीं है, तो बार बार वही चीज़ें पूछते रहते हैं और फ्रेंड से डिस्कस करते हैं। तो जो चीज़ें आपको पता है आपकी डिसाइड हो गई हैं वो लिख लो, ताकि आपका माइंड के अंदर वो लॉक हो जाए कि हाँ ये मैंने डिसाइड कर लिया है, तो बार बार आप उसको रिव्यू नहीं करोगे, ठीक है। बहुत बड़ी गलती काफी बच्चे करते हैं। तो पहला एलिजिबल एग्जाम है आपका जून 25, ठीक है। अब है कि सर रजिस्ट्रेशन की डेट्स क्या हैं, सिंगल मॉड्यूल, बोथ मॉड्यूल, कब रजिस्टर करें तो क्या मॉड्यूल्स हम अपीयर कर सकते हैं। तो लास्ट डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन मैं आपको बता देता हूं। अब आप प्रोफेशनल में हो तो आपको एटलीस्ट पता होगा कि रजिस्ट्रेशन अलग होता है, एग्जाम फॉर्म अलग होता है।
तो ये एग्जाम फॉर्म की बात नहीं चल रही है, ये रजिस्ट्रेशन की बात चल रही है। आप एग्जीक्यूटिव पास हो गए तो अब आपको CS PROFESSIONAL का रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा विथ आईसीएसआई, ठीक है। तो ये उसके डेट्स हैं, रजिस्ट्रेशन के डेट्स हैं। तो जून 25 अगर आपको देना है तो अगर आपको बोथ ग्रुप्स आपको देना है, दो ग्रुप ही होते हैं इसमें। तो अच्छा, एक और सवाल कि सर हमको प्रोफेशनल का ओल्ड सिलेबस मिलेगा कि न्यू सिलेबस मिलेगा? फिर लाइक दबाओ अगर आपके मन में ये सवाल आया तो, कि सर ओल्ड हमको मिलेगा क्या, क्योंकि सर हम तो एग्जीक्यूटिव ओल्ड से आए हैं, तो ओल्ड वाला फिर यहाँ ओल्ड मिलना चाहिए, ट्रेनिंग भी ओल्ड मिलनी चाहिए। आपके मन में सवाल आया होगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं है सर, ठीक है। प्रोफेशनल न्यू सिलेबस लागू हो चुका है। I think as far as I remember first August 2023 से वो लागू हो चुका है। मतलब फर्स्ट अगस्त 2023 ऑन और आफ्टर जो भी रजिस्टर करेगा, अब वो कहीं से भी आया हो, एग्जीक्यूटिव से आया हो, ओल्ड से हो, न्यू से हो, ग्रेजुएशन से हो, कहीं से भी आप कुछ भी करके आए हो, ठीक है, आपके बैकग्राउंड का रेलेवेंस ही नहीं है। ऑन और आफ्टर 1/8/2023 अगर आप प्रोफेशनल का रजिस्ट्रेशन कर रहे हो तो आपको मैंडेटरीली न्यू सिलेबस ही मिलेगा। क्लियर है क्या? तो इस वजह से आप न्यू में ही आएंगे। ओल्ड का प्रोफेशनल अब बंद हो चुका है, उसके रजिस्ट्रेशन ही बंद हो गए, तो इसीलिए वो आपको अभी नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आप न्यू में ही आओगे, क्लियर कर लो। अब डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन क्या है, बोथ ग्रुप के लिए है ऑन और बिफोर थर्टीथ नवंबर। थर्टीथ नवंबर आपका डेट है, six months before the exams thirtieth November आता है। तो थर्टीथ नवंबर के पहले पहले अगर आप रजिस्टर कर लेते हो तो आप एलिजिबल हो। आप चाहो तो बोथ ग्रुप दे सकते हो, नहीं चाहो नहीं भी दे सकते हो, सिंगल ग्रुप देना चाहो सिंगल ग्रुप भी दे सकते हो, आप कुछ भी कर सकते हो। अगर आप बिफोर रजिस्ट्रेशन करते हो तो आपको पूरी कंप्लीट फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है, आप कुछ भी कर सकते हो। लेकिन अगर थर्टीथ नवंबर तक आपने रजिस्टर ही नहीं किया, उसके बाद किया और अप टू थर्टी फर्स्ट जनवरी 25 तक अगर आप रजिस्टर करते हो, इस दो महीने के दौरान अगर आप रजिस्टर करते हो तो आप पे अब रेस्ट्रिक्शन लग जाएगी कि आप सिंगल मॉड्यूल ही दे पाओगे इन जून 25 एग्जाम्स। कोई भी एक मॉड्यूल, वन या सेकंड जो भी आपको देना है, लेकिन सिंगल मॉड्यूल ही आप एग्जाम फॉर्म भर के अपीयर कर पाओगे। तो डेट काफी इंपॉर्टेंट है कि आप कब रजिस्टर करते हो, ठीक है। तो जिन बच्चों को भी बोथ ग्रुप देना है, रैंक एम कर रहे हैं, रैंक बोथ ग्रुप्स में ही आता है, ठीक है। सिंगल मॉड्यूल वाले रैंक के लिए एलिजिबल नहीं होते हैं। तो जो भी रैंक के दावेदार हैं, रैंक का सपना देख रहे हैं या एग्जीक्यूटिव में रैंक ला चुके हैं, तो अब उनको होगा कि यार चलो प्रोफेशनल में भी अपना रैंक आ सकता है, उसके लिए हमको ट्राई करना चाहिए। तो आपको थर्टीथ नवंबर के पहले पहले रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, तो ही आप बोथ ग्रुप के लिए एलिजिबल रहोगे। क्लियर है यहां तक? चलो, तो ये सब नोट करते जाना है, सब नोट करना है। बच्चे मुझे फॉलो करते हैं, मैं इतने डेट्स और सब चीजें इतने टाइम टू टाइम बताता हूं, बट स्टिल काफी बच्चों को नहीं पता रहता है, वो इधर उधर ग्रुप्स में पूछ रहे हैं जबकि वो मेरे फॉलोअर्स हैं, ठीक है। तो सब नोट करते जाओ, नोट करो।
वीडियो पॉज करके डिटेल सारी नोट करते जाओ। क्लियर है? अब आते हैं फीस। रजिस्ट्रेशन फीस क्या है? तो हाल ही में आईसीएसआई ने फीस बढ़ाई है, जो कि आपको पता ही होगा, तो मैं फटाफट आपको बता देता हूं लेटेस्ट फीस क्या चल रही है। ठीक है, फीस हाल ही में बढ़ी थी। तो रजिस्ट्रेशन की fees after passing executive professional की आप रजिस्ट्रेशन करोगे तो आपकी फीस है प्री एग्जाम मिला के ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है, काफी ज्यादा बढ़ा दी है। तो सारा जो आपका गुस्सा है वो आईसीएसआई को दिखाएं, टीचर्स पे गुस्सा निकाल के कोई फायदा नहीं है। बच्चे हमसे पूछ रहे हैं सर ऐसा कैसा, इतना फिफ्टी परसेंट इंक्रीज कर दिया। अरे हम भी उसी के अगेंस्ट है भाई, तो जो आपको सपोर्ट कर रहे हैं आप उन्हीं को कंप्लेन मत करो। जो सही अथॉरिटी है, जिसने डिसाइड किया है, जिसने लागू किया है, वहां तक आपकी बात ही नहीं पहुंचती, क्योंकि आप पूरा अपना भड़ास हमारे ऊपर ही निकाल के खत्म कर देते हो। वो बात आईसीएसआई तक पहुंचाओ तो कुछ मतलब फायदे की बात है। ठीक है, तो जो भी आपके व्यूज हैं आप आईसीएसआई तक पहुंचाएं। ईमेल आईडी सब अवेलेबल है, आप ईमेल कर सकते हो, सारे काउंसिल मेंबर्स और प्रेसिडेंट और सबके email IDs already ICSI website पे अवेलेबल है। ठीक है, तो आप अपने opinions as a student definitely share कर सकते हैं। ठीक है, चलिए, तो twenty thousand including pre exam fee, one thousand जो वन टाइम भरनी होती है वो इंक्लूड करके ट्वेंटी थाउजेंड आपको रजिस्ट्रेशन के वक्त भरना होगा। ठीक है, क्लियर है क्या? तो ये आपके फीस हो गए। अब आपको पता ही है रजिस्ट्रेशन पूरे प्रोफेशनल पूरे का होता है, ग्रुप वाइज रजिस्ट्रेशंस नहीं होते हैं, ग्रुप वाइज एग्जाम फॉर्म होता है, रजिस्ट्रेशन पूरे कोर्स का होता है, तो ये पूरा एक साथ ट्वेंटी थाउजेंड आपको भरना है। क्लियर है क्या? आगे बढ़ते हैं। तो ये फीस आपको बता दी है which is twenty thousand including pre exam. Note down कर रहे हो? ठीक है, चलो फिर है कि सर वही प्री एग्जाम इसमें भी देनी पड़ती है क्या? तो यस, प्री एग्जाम प्रोफेशनल में भी देनी होती है। जो भी ग्रुप आप अपीयर करोगे उसके जो भी सब्जेक्ट्स होंगे वो सब्जेक्ट्स आपको इंडिविजुअली पास करने हैं। और आप ऑलरेडी एग्जीक्यूटिव में प्री एग्जाम दे चुके हो तो मुझे नहीं लगता कुछ खास आपको बताने की जरूरत है। रजिस्ट्रेशन में वन थाउजेंड इंक्लूडेड है, वन टाइम है, एक ही बार आपको पास करनी है। इंडिविजुअल फोर्टी मार्क्स ही आपको लेने हैं, नेगेटिव मार्किंग रहेगी, एमसीक्यू पेपर रहेगा, फुल सिलेबस है। ठीक है, आपको सब प्लेटफॉर्म भी पता है कहां से करना है, सब आपको ऑलरेडी चीजें पता है। तो प्री एग्जाम यस आपको पास करना है एग्जाम फॉर्म फाइल करने के पहले। ठीक है, फिर है सर क्या प्रोफेशनल में भी ओडीओपी करना होता है? तो नहीं सर, वो सिर्फ एग्जीक्यूटिव में होता है, प्रोफेशनल में आपको ओडीओपी करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो नॉट एप्लीकेबल, ओडीओपी फिर से अब आपको नहीं करना है, नॉट एप्लीकेबल।
आगे बढ़ते हैं। फिर है सर सब्जेक्ट्स क्या क्या हैं, ठीक है, ओवरऑल क्या सिलेबस है, क्या सब्जेक्ट्स हैं, हमको क्या पास करना है, क्या हमारा टारगेट है, वो आप थोड़ा सा बता दीजिए। तो न्यू सिलेबस जो है हमारा 2022, ठीक है, तो ये आपका प्रोफेशनल है, ये आपका प्रोफेशनल है, डिवाइडेड इनटू टू ग्रुप्स, ठीक है, दो ग्रुप में ये डिवाइडेड है, दो ग्रुप में डिवाइडेड है, दो ग्रुप में डिवाइडेड है, ठीक है। सबसे पहली बात, एमसीक्यू कुछ भी नहीं है, ठीक है, एग्जीक्यूटिव में भी न्यू सिलेबस में एमसीक्यू बंद हो गए, सिर्फ ओल्ड में थे, सब खत्म हो गया अभी, ठीक है। प्रोफेशनल में भी कोई भी एमसीक्यू नहीं है, कुछ भी टिक विक नहीं करना है, सब कुछ रिटर्न है, क्लियर है। तो दो ग्रुप्स हैं, टोटल सेवन सब्जेक्ट्स हैं आपके, ठीक है, four subjects in group one and three subjects in group two, ठीक है। तो ग्रुप वन में देखो क्या क्या है, पहला है आपका ईएसजी, ठीक है, ईएसजी पार्ट कुछ पहले से था, कुछ पार्ट थोड़ा सा नया भी आया है जो पहले प्रोफेशनल रोल में नहीं था। तो environmental, social and governance, governance तो पहले से ही था, एनवायरमेंट और सोशल थोड़ा सा उसमें ऐड हुआ है, प्रॉपरली डिवाइडेड है 65, 20 और 15। अभी आपको वैसे भी कुछ खास समझेगा नहीं तो मैं फटाफट रीड करते जाऊंगा, ठीक है। फिर है ड्राफ्टिंग, सबसे काफ़ी इंपॉर्टेंट आपका सब्जेक्ट है ड्राफ्टिंग। एज अ सीएस आपको यही काफ़ी काम करने हैं, तो इसमें भी दो पार्ट्स हैं, ड्राफ्टिंग अलग है, प्लीडिंग अलग है। फिर है compliance management, audit and due diligence, ठीक है, 60-40 का डिवाइडेशन है। और फिर फोर्थ सब्जेक्ट जो है वो इलेक्टिव है, मतलब आपको स्पेशलाइजेशन कोई एक सब्जेक्ट चूज करना है out of the list given below. तो पहला है आपका CSR and social governance, second है internal and forensic audit, IPR and AI. ऐसे चार ऑप्शंस हैं, इसमें से कोई एक इलेक्टिव सब्जेक्ट आपको चूज करना है और जो भी इलेक्टिव सब्जेक्ट है वो ओपन बुक एग्जाम है। इलेक्टिव सब्जेक्ट्स ओपन बुक्स हैं, ठीक है, ओपन बुक एग्जाम है। इलेक्टिव क्या है, डिस्क्रिप्टिव है, लिखना है और ओपन बुक है, ठीक है, इलेक्टिव सब्जेक्ट ओपन बुक है। तो इनमें से जो भी आप सिलेक्ट करोगे वो एक ओपन बुक एग्जाम होगा। सर आप क्या रिकमेंड करते हो, आपके हिसाब से क्या इलेक्टिव लेना चाहिए? अब 10 टीचर हैं तो सबकी ओपिनियंस अलग-अलग ही होगी। मैं कुछ बताऊंगा फिर आप बोलोगे सर वो टीचर तो वैसा कह रहा है, तो वो तो अलग ही कहेगा ना भाई, वो उसका नॉलेज अलग है, उसका एक्सपीरियंस अलग है, उसकी सोच अलग है, तो वो अपने हिसाब से करेगा। हम दोनों क्या भाई भाई हैं, दोनों एक ही रिकमेंड करेंगे, जरूरी है क्या? नहीं। तो मैच मत करना, सर ये टीचर तो ऐसा कर रहे हैं, मेजॉरिटी टीचर्स तो हमको ये कह रहे हैं, या मेजॉरिटी पास स्टूडेंट्स ने तो ये लिया है, ये सब ठीक है, मतलब सब सफेद हो रहा है, तो ये सब मुझे पता है आप क्या कहने वाले हो, तो मैं इसलिए पहले ही बता रहा हूं, वो सब मुझे पता है।
तो मैं अपने हिसाब से इसलिए बता रहा हूं और मुझे उस पर कोई डिबेट नहीं करना है, मुझे उसको कोई जस्टिफाई नहीं करना है। मेरे नॉलेज के हिसाब से अगर मैं CS PROFESSIONAL का बच्चा होता और मुझे ये सिलेक्ट करना होता तो मैं क्या करता, मैं आपको अपना बता रहा हूं, ठीक है। मुझे नहीं पता एक्चुअली कौन क्या बोल रहा है, कोई जो फेमस ओपिनियन है वही बताओ, ठीक है। इस तरह से मैं सोचता नहीं हूं कि बाकी लोग क्या कर रहे हैं तो मुझे भी वैसा करना चाहिए, तो मैं ऐसा कभी करता नहीं हूं, ठीक है, दूसरों के बहकावे में जाता नहीं हूं। तो मेरे हिसाब से जो एक बैलेंस चाहिए कि भाई इलेक्टिव होते ही काहे के लिए कि भाई आप एक्स्ट्रा नॉलेज लो, थोड़ा अलग नॉलेज लो, but at the same time आपको ये भी देखना है कि वो आपको आगे काम आए, क्योंकि आपको आज नहीं पता कि आप कौन सी फील्ड में जाओगे, क्या स्पेशलाइजेशन में जाओगे, कहाँ क्या प्रैक्टिस करोगे या आप जॉब करोगे, आज कोई डिसाइड नहीं कर सकता, ठीक है। और वो आगे क्या करेगा उसको भी नहीं पता रहता, तो काफी अनसर्टन होता है वो, ठीक है। तो आज से ही सोच लेना कि मैं यही करूंगा, फिर मैं यही लेता हूं, फिर मैं ऐसे करूंगा, ठीक है, वो सब बेवकूफी है, ऐसा रियल लाइफ में होता नहीं है। तो जो चीज आपके काम में भी आएगी और पढ़ाई भी थोड़ी सी ठीक ठाक है, बहुत ज्यादा ऑफ बीट या बहुत ज्यादा आपको दिक्कत भी ना हो, ये भी आपको देखना होता है। It's a balancing game. तो मैं इसीलिए CSR and social governance ये मैं रिकमेंड कर रहा हूं। CSR no doubt company secretaries में काफी इंपॉर्टेंट है, काफी इंपॉर्टेंट एरिया है और लिस्टेड कंपनीज को सीएसआर करना ही है, आपको एज ए सीएस सीएसआर का काफी नॉलेज होना ही चाहिए। तो ये काफी मैच होता है आपकी फील्ड से, आपको आगे काम आएगा ही आएगा। और पढ़ाई में भी इसकी लैंग्वेज कंपनी लॉ और उससे रिलेटेड ही है, सिमिलर लैंग्वेज है, तो आपको बहुत ऑफ बीट कुछ नहीं पढ़ना है। क्योंकि अगर आप बाकी सब्जेक्ट्स देखोगे, फॉरेंसिक ऑडिट बहुत ही अलग है, आपसे याद ही नहीं होगा। खैर सब ओपन बुक एग्जाम है, याद तो कुछ करना नहीं है, बट स्टिल मुझे लगता है कि forensic audit as a subject काफी कॉम्प्लिकेटेड जाएगा आपको। आईपीआर भी काफी कॉम्प्लिकेटेड है, आप थोड़ा बहुत पढ़ ही चुके हो तो आपको पता ही होगा, आईपीआर वैसे भी बहुत कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज होती है। और एआई तो ऑल टुगेदर नई चीज है, फैसिनेट करेगी, लेकिन मार्क्स लेने के में जब आपको दिक्कत होगी ना तब आप फंस जाओगे। तो इसीलिए सीएसआर मुझे लगता है एकदम सही है, ठीक है। ग्रुप टू पे आते हैं सर। ग्रुप टू में पहला है SMCF, strategic management and corporate finance, that is also divided into two parts. SM है 40 और कॉर्पोरेट फाइनेंस है 60। फिर है CRVI, corporate restructuring, valuation and insolvency, इसमें भी पार्ट्स हैं। सीआर है आपका 40 मार्क्स, वैल्यूएशन है 20 और 40 है इंसॉल्वेंसी। और फिर है ग्रुप टू में भी एक इलेक्टिव है, ओपन बुक एग्जाम है, ठीक है, दोनों में मतलब एक एक ओपन बुक है और आपको पांच में से कोई एक सिलेक्ट करना है। तो पांच में आपके पास क्या है, आर्बिट्रेशन है, जीएसटी है, लॉ, लेबर लॉ है, ठीक है, जो आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो, इसमें और ज्यादा है, बैंकिंग अलग ही फील्ड है, और insolvency and bankruptcy code IBC जिसको आप कहते हो। तो ऐसे पांच ऑप्शंस हैं। इसमें बहुत कॉन्फ्लिक्ट है, पहले ही बता रहा हूं, बहुत कॉन्फ्लिक्ट है। कोई श्योर शॉट हर एंगल से जो सही हो ऐसा कोई चॉइस नहीं है, ठीक है। मैं दो तीन चीजें बताता हूं, ठीक है। मैक्सिमम बच्चे जो लेंगे, जो आपको आसपास दिखेंगे, वो होगा आईबीसी, क्योंकि बाकी सब्जेक्ट्स की कोचिंग ही अवेलेबल नहीं है, बाकी के कोचिंग अवेलेबल नहीं है। आप अगर एआई लोगे, आपको एआई का कोई वीडियो लेक्चर नहीं मिलेगा, वो फिर आपको पूरा सेल्फ करना होगा। तो मैक्सिमम बच्चे आईबीसी लेते हैं क्योंकि उसके वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल होते हैं, और सबसे ज्यादा कनेक्टेड जो सब्जेक्ट है वो दो हैं। एक है आपका जीएसटी, वो भी काफी कनेक्टेड है, काफी इंटीग्रेटेड सब्जेक्ट है, आपके लिए कोर्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, प्रैक्टिस में भी आप जाओगे तो काफी काम आपको उसमें आएगा। और लॉ फील्ड के हिसाब से देखोगे तो आईबीसी भी काफी इंपॉर्टेंट आपका एरिया है। तो ये दो काफी इंपॉर्टेंट कनेक्टेड चीजें हैं जिनका आपको काफी काम पड़ सकता है। तो इनमें से दो में से कोई एक चीज आप ले सकते हो। प्रॉब्लम क्या है कि आईबीसी मेरे हिसाब से लैंग्वेज वाइज काफी टेक्निकल है, काफी टेक्निकल लैंग्वेज है, काफी टफ आपको ये जा सकता है। तो इसीलिए मार्क्स भी आप देखोगे, क्लासेस करके भी बच्चे 40 के आसपास ही रहते हैं, 35, 40, 42, 45, बस उसके उसी रेंज में मार्क्स मिलते हैं। उससे ज़्यादा स्कोर करना बहुत कम ही लोग मैंने देखे हैं। जीएसटी फिर थोड़ा प्रैक्टिकल है, अगर आपका प्रैक्टिकल बहुत स्ट्रांग है, आप सीए बैकग्राउंड के हो, तो फिर आपको जीएसटी लेना चाहिए। अगर आप सीए बैकग्राउंड के हो तो आपको जीएसटी लेना चाहिए, आपको जीएसटी बहुत आसान जाएगा और जीएसटी आप अच्छे से कर लोगे। लेकिन जिनको प्रैक्टिकल टफ लगता है, जो थ्योरी के दीवाने हैं, वो आईबीसी ले सकते हैं, और जो प्रैक्टिकल के दीवाने हैं वो जीएसटी ले सकते हैं। दोनों इंपॉर्टेंट कोर सब्जेक्ट्स हैं, मतलब आपको काम आएगा, वेस्ट नहीं होगा, ठीक है। और ये दो पॉपुलर ओपिनियंस हैं, पॉपुलर ज्यादा चलता है, और ये दो कनेक्टेड भी हैं, तो कुछ ऐसा प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। बट मैंने काफी बच्चों को लेबर लॉ भी सजेस्ट किया है, रीजन बीइंग कि उसकी लैंग्वेज उतनी टफ नहीं है। लेबर लॉस आईबीसी के कंपैरिजन में मुझे लगता है कि स्टिल थोड़ा सा इजी है लैंग्वेज, और लेबर लॉ आप ऑलरेडी थोड़ा बहुत पढ़ चुके हो, काफी सारे लेबर लॉस आप एग्जीक्यूटिव लेवल पे ऑलरेडी पढ़ भी चुके हो, तो थोड़ा सा फैमिलियर है। जैसे आईपीआर भी आप पढ़ चुके हो, फैमिलियर है, लेकिन उसकी लैंग्वेज टफ है। लेबर लॉ में एक तो वो इजी है, ऊपर से फैमिलियर है, तो मुझे लगता है वो पढ़ाई में थोड़ा आसान जाएगा और आप अच्छे से उसको हैंडल भी कर लोगे, ठीक है। As compare to GST and IBC, simple simplification के हिसाब से देखूं तो मुझे लेबर लॉ ज्यादा पसंद है, लेकिन लेबर लॉ के क्लासेस मुझे नहीं लगता कोई अच्छा टीचर लेता है, कोई भी टीचर, अ, लेबर लॉ के क्लासेस नहीं देता है। जीएसटी के आपको मिल जाएंगे, आईबीसी के भी आपको मिल जाएंगे, लेकिन लेबर लॉ मिलेगा नहीं, आपको सेल्फ करना पड़ेगा। इसीलिए थोड़ा सा सोच समझ के इसीलिए थोड़ा सा आपको रिकमेंड करना पड़ता है कि क्लासेस वगैरह भी अवेलेबल होनी चाहिए, ठीक है। तो क्लासेस वगैरह के हिसाब से आपको चाहिए तो आप आईबीसी ले लो, आपको क्लासेस अच्छे मिल जाएंगे, अच्छे अच्छे टीचर्स आईबीसी पढ़ाते हैं तो आपको दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। चलिए क्लियर है, 7 सब्जेक्ट्स डिवाइडेड इनटू 2। फर्स्ट ग्रुप में 4 सब्जेक्ट हैं, एक ओपन बुक है और इलेक्टिव है open book, and second group में 3 सब्जेक्ट्स हैं, उसमें से एक ओपन बुक है, इलेक्टिव है, ठीक है। ऐसा आपका पूरा सिलेबस है। अब सर आप इसमें से क्या क्या पढ़ाते हो, तो मैं एक ही सब्जेक्ट पढ़ाता हूं अनफॉर्चुनेटली, वो है SMCF, strategic management and corporate finance, ठीक है। ये मेरा जोन है, ये इसमें मुझे कॉन्फिडेंस है कि मैं अच्छा पढ़ा सकता हूं, ठीक है। तो मैं एक ही सब्जेक्ट पढ़ाता हूं, बाकी मेरे कोर एरियाज नहीं है क्योंकि मैं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं। मैं ऑलरेडी काफ़ी बच्चों को बता चुका हूं, नाम में भी इसलिए मैं लिखता ही हूं ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। क्योंकि मैं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं तो मेरा एक्सपर्टीज यहीं पे है। जीएसटी भी मैं चाहूं तो पढ़ा सकता हूं, बट एक ही सब्जेक्ट मैं पढ़ाता हूं एसएमसीएफ, जो मैं एग्जीक्यूटिव लेवल पे भी ऑलरेडी पढ़ाता ही हूं, सेम सब्जेक्ट है, आगे का ही है, तो ये मैं पढ़ाता हूं। बाकी कोई भी सब्जेक्ट मैं नहीं पढ़ाता, ठीक है। तो सब्जेक्ट लेवल पे बहुत ज़्यादा मैं आपको इसीलिए गाइडेंस नहीं दे पाऊंगा, जेनरिक गाइडेंस मैं देता ही हूं और एसएमसीएफ के बारे में ही मैं जो भी गाइडेंस दूंगा वो दूंगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये हो गए आपके सब्जेक्ट्स। फिर है पासिंग क्राइटेरिया, तो सेम है, इंडिविजुअल 40 मार्क्स ईच सब्जेक्ट और ग्रुप की पासिंग एग्रीगेट 50% आपको लानी होगी, ठीक है। तो सेम ही है जैसे एग्जीक्यूटिव में होती है। फिर है सर जून में क्या पासिंग परसेंट था, ठीक है। पहला पहला न्यू सिलेबस प्रोफेशनल का एग्जाम पहला ही हुआ था, वो जून 2024 में ही हुआ था। तो उसका पासिंग परसेंट क्या आया ये हम थोड़ा सा देख लेते हैं, डिस्कस करते हैं ताकि आपको आइडिया रहे कि क्या लेवल आता है पेपर का, ठीक है। सब आईसीएसआई वेबसाइट से बता रहा हूं, कोई भी मनधड़न अनऑफिशियल चीजें इधर से उधर से कुछ भी नहीं बता रहा, सब ऑफिशियल डिटेल्स हैं, ठीक है। तो ये आपके प्रेस रिलीजेस से ही मैं ले रहा हूं, प्रेस रिलीज जो हाल ही में आई थी, ठीक है, सब लिखा हुआ है इसमें। तो आप देखोगे अगर प्रोफेशनल न्यू सिलेबस यानी 2022 सिलेबस, दो ही ग्रुप्स हैं। देखो फर्स्ट ग्रुप का पासिंग रिजल्ट है 27.04%, 27% विच इज वेरी गुड, ठीक है। एंड सेकंड में है 26.72, मतलब 25 प्लस परसेंट का रिजल्ट है। तो मतलब ठीक है, बहुत ज्यादा डरने की जरूरत नहीं है, कोई 5-10% का रिजल्ट नहीं है, 25% का रिजल्ट है, मतलब चांसेस बहुत अच्छे हैं पास होने के। अगर आप अच्छे से मेहनत करोगे, अच्छा कवरेज रखोगे, टाइम टू टाइम स्टडी करोगे तो आपको पास होने में ज्यादा दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। 25% प्लस पासिंग रिजल्ट है। अब जो बच्चों ने दोनों ग्रुप एक साथ दिए हैं और वन शॉट में दोनों ग्रुप निकल गए हैं, इसका परसेंटेज नहीं है, पब्लिश हुआ नहीं है, ठीक है। तो वो मुझे लगता है वो काफी कम होगा, 10% मे बी लेस देन 10% होता है कि जो बच्चे दोनों ग्रुप एक साथ देते हैं और दोनों ग्रुप एक साथ पास हो जाते हैं, वो पासिंग परसेंटेज काफी कम ही होता है, ठीक है। ये इंडिविजुअल ग्रुप वाइज है, ठीक है। चलो फिर है ट्रेनिंग के बारे में बहुत ज्यादा लोगों के सवाल है। ट्रेनिंग पे मैं एक सेपरेट वीडियो ही बनाऊंगा, ठीक है, सिर्फ वो उन लोगों के लिए जो एक्चुअली ट्रेनिंग स्टार्ट करना चाहते हैं। ट्रेनिंग का जो बेसिक डिस्कशन है वो पहले मैं कर लूंगा, आपको पूरा जो अभी पता होना चाहिए वो सारी बातें मैं भी आपको बता दूंगा। और वो सब करने के बाद, वो प्रोसेस करने के बाद, आपका डिसीजन लेने के बाद अगर आपका डिसीजन बनता है कि आपको ट्रेनिंग अभी करनी है, तो फिर वो एक दो दिन में मैं एक अलग वीडियो ट्रेनिंग के बारे में बना दूंगा, ठीक है। तो ट्रेनिंग में तीन पार्ट्स हैं। एक है आपका ईडीपी जो कि वन मंथ का है, फिर एक लॉन्ग टर्म ट्रेनिंग होती है, long term training which is of 21 months, ठीक है। और फिर आपका आता है सीएलडीपी जो कि 30 डेज से लेके 45 डेज या 60 डेज तक होता है, एक या दो महीने के बीच में होता है। अभी आई थिंक 30 डेज का चल रहा है, ठीक है। तो ऐसा आपका पूरा ये ट्रेनिंग डिवाइडेड है अलग अलग पार्ट्स में, ठीक है। अब ट्रेनिंग <clears throat> सबसे इंपॉर्टेंट चीज है ट्रेनिंग। आपके पूरे कोर्स में अगर आप पूछोगे कि सबसे इंपॉर्टेंट क्या है सर, कहां सबसे ज्यादा ध्यान देना चाहिए, कहां हमको लापरवाही नहीं करनी चाहिए, दैट इज ट्रेनिंग. मतलब आपने अभी तक जो भी किया है, लेकिन अगर आपने ट्रेनिंग अच्छे से कर ली तो वो सब कवर हो जाएगा, सब कवर हो जाएगा, सारे पाप धुल सकते हैं अगर आप ट्रेनिंग अच्छे से करो, अच्छे फॉर्म में करो, अच्छे से करो। अच्छे से करो मतलब क्या है कि टाइम दो, टाइम दो, अच्छे से उसको टाइम दो, मल्टीपल चीजें एक साथ मत करो ट्रेनिंग के साथ, कि अगर आप मल्टीपल चीजें एक साथ ट्रेनिंग के साथ करते हो तो फिर वो हैंडल नहीं होता, आप टाइम नहीं दे पाते हो, आपका ध्यान डिवाइड हो जाता है, मल्टीपल चीजों में आपका पूरा जो एफर्ट है वो डिवाइड हो जाता है, फिर आप उतना एफर्ट उतने अच्छे से ट्रेनिंग को टाइम नहीं दे पाते हो, ठीक है। तो ट्रेनिंग में आपको ऑप्शन है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अभी आपको न्यू ट्रेनिंग स्ट्रक्चर ही अप्लाई होगा। न्यू ट्रेनिंग 2020 से 2021 से लागू हो चुकी है, तो न्यू ट्रेनिंग 2020 ये जो नाम है ये आपको अप्लाई होगा। ओल्ड ट्रेनिंग स्ट्रक्चर अभी अवेलेबल नहीं है। जो भी बच्चे अभी रजिस्टर होंगे, ट्रेनिंग स्टार्ट करेंगे, वो सब न्यू ट्रेनिंग में ही आएंगे, ठीक है। जो ये वाला है ये न्यू ट्रेनिंग स्ट्रक्चर है which comprises of EDP 21 months long term training and CLDP programme. तो ये न्यू ट्रेनिंग स्ट्रक्चर है और यही आप पे अप्लाई होगा। अब इस ट्रेनिंग स्ट्रक्चर में फ्लेक्सिबिलिटी आपको दी गई है कि आप चाहो तो एग्जीक्यूटिव के बाद भी ट्रेनिंग स्टार्ट कर सकते हो, या आप चाहो तो प्रोफेशनल के बाद भी आप ये ट्रेनिंग स्टार्ट कर सकते हो।
मतलब चॉइस है, फ्लेक्सिबिलिटी है, पर आप कभी भी स्टार्ट करो वो इतनी ही रहेगी। क्योंकि पास्ट में ऐसा स्ट्रक्चर था कि प्रोफेशनल के बात करो तो ट्रेनिंग कम होती थी, वो बेनिफिट अभी नहीं दिया गया है। ट्रेनिंग आप कभी भी करो उतनी ही रहेगी, लगभग सब मिला के 24 मंथ्स होती है, दो साल का पूरा आपका ये ट्रेनिंग प्रोग्राम है, दो साल का ट्रेनिंग है, तो ये दो साल ही रहेगी। एग्जीक्यूटिव के बात करोगे तो भी दो साल रहेगी और प्रोफेशनल के बात करोगे तो भी दो साल ही रहेगी। I am very clear on this, ठीक है। तो बिल्कुल इसको अच्छे से सुनो और इसको समझो, इसका इंपैक्ट क्या है, ठीक है, ठीक है। तो सवाल ये उठता है कि ये कब करें, when we should start the training, after executive यानी कि अभी, और आफ्टर पासिंग प्रोफेशनल। अब मैं पहले ही बता देता हूं, कोई भी इसमें इसमें सही गलत नहीं होता, कोई भी ऐसा वन साइडेड नहीं है कि ये खराबी है, ये गलती है और ये अच्छा ही है, इसमें कोई खामी नहीं है, ऐसा नहीं है। रेशो है 55 45 60 40, ठीक है, मतलब सबके प्रॉज एंड कॉन्स हैं। आपको इवैल्यूएट करना है कि आपकी सोच कैसी है। एक्चुअली मुझे लगता है सोच पे डिपेंडेंट है कि आपकी सोच कैसी है, आप क्या चीजों में कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहते, वो सोच पे डिपेंड करता है आप कौन सा सिलेक्ट करोगे। काफी बच्चे होते हैं कि यार हमको टाइम सबसे इंपॉर्टेंट है, ट्रेनिंग की क्वालिटी भाड़ में गई, हमको एनी how बस ट्रेनिंग जल्दी कंप्लीट करनी है ताकि हम जल्दी सीएस बन जाएं। ये एक पैटर्न है, एक thought of school of thought है। एक होता है कि नहीं यार हमको थोड़ा सा टाइम ज्यादा भी लग गया, बट अगर हमको हमारी ट्रेनिंग अच्छे से होनी चाहिए, ट्रेनिंग हमको अच्छे से करनी है, पूरा डेडिकेटेडली टाइम देके अच्छे से करनी है, तो दोनों का डिसीजन अलग अलग आएगा। ऐसे दो स्कूल ऑफ थॉट्स हैं, ठीक है। अगर आप एग्जीक्यूटिव के बाद अब भी करोगे, मतलब बेसिकली ट्रेनिंग साथ में जब आप करते हो, पढ़ाई के साथ में जब आप ट्रेनिंग करते हो, तो क्या प्लस और माइनस है ये आपको समझना है। बिना ट्रेनिंग के आप करोगे तो तो फायदा है ही, वो मैं क्या समझाऊं। बिना ट्रेनिंग आप करोगे तो आपकी प्रोफेशनल अच्छे से पढ़ाई होगी, क्लासेस करने का पूरा टाइम मिलेगा और पासिंग के चांसेस बढ़ जाते हैं, बोथ ग्रुप भी अच्छे से आप कर सकते हो। ट्रेनिंग के साथ अगर आप कर रहे हो तो बोथ ग्रुप मेरे हिसाब से, सब मैं अपना पर्सनल ओपिनियन बता रहा हूं, मैं कोई चीज आप पे थोप नहीं रहा, मैं अपनी ओपिनियन बता रहा हूं जो ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस के बाद है, थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स से इंटरेक्ट करने के बाद बनी है।
मतलब मैं स्टूडेंट नहीं हूं। पहले आप समझो बात को, काफी बच्चे इस तरह से मुझसे डिबेट करते हैं कि मैं कोई स्टूडेंट हूं। मैं स्टूडेंट नहीं हूं भाई, मेरी ओपिनियन एक स्टूडेंट नहीं है जो किसी से भी इन्फ्लुएंस हो जाएगी, सुनी सुनाई बातें मैं बोल दूंगा आपको, बच्चा नहीं हूं मैं इन शॉर्ट। तो काफ़ी दुनिया देखी है, काफ़ी हज़ारों बच्चों से बात की है, काफ़ी बच्चे बताते हैं, पूरा फीडबैक देते हैं। जिन बच्चों ने एग्जीक्यूटिव के बाद स्टार्ट की है वो भी मेरे टच में है, जो बच्चे प्रोफेशनल के बात कर रहे हैं उन वो भी टच में है। तो एक एक्चुअल क्या फीडबैक है वो काफ़ी बच्चों से हमको पता चलता है और उसके बेस पे फिर हम आपको फैक्ट बेस्ड गाइडेंस देते हैं, ठीक है। तो ट्रेनिंग अगर आप करते हो, ट्रेनिंग अगर आप करते हो तो सबसे पहले आपका टाइम अवेलेबिलिटी कम हो जाएगा पढ़ाई के लिए। टाइम अवेलेबल जो है वो कम होगा फॉर स्टडीज़, ठीक है। इसमें तो कोई साइंस नहीं है भाई। अगर आप 6 से 8 घंटे मिनिमम, 6 से 7 घंटे तो मिनिमम है, उससे कम तो ट्रेनिंग होती नहीं है। And it can go up to 10 hours also, ठीक है, बहुत ज़्यादा भी हो सकती है depending upon city to city, firm to firm, वो होता है, ठीक है। 6 टू 8 आवर्स एवरेज होता ही है, ठीक है। तो दिन के अगर 7-8 घंटे आप ट्रेनिंग कर रहे हो तो आपको क्या ही टाइम मिलेगा पढ़ने के लिए। एक्सर्शन, ट्रैवलिंग सब अलग है, ट्रैवलिंग अलग होता है, ठीक है। आओ कुछ आपके मुंबई में हो, पुणे में हो, उसमें ट्रैवलिंग इन्वॉल्व है तो वो भी एक्स्ट्रा आप ऐड कर लो, आए ख्याल में। तो ऐसा समझ लो सब मिला के 8 आवर्स, थोड़ा बहुत आप थक जाओगे, आराम करोगे, घर आओगे, ठीक है, सब मिला के मैं कह रहा हूँ मिनिमम 8 आवर्स तो आपके जाएंगे। अब मैं 12 घंटे का भी शेड्यूल पकड़ूं तो भी आपको 4 घंटे ही मिलेंगे, 4 घंटे से ज्यादा डे टू डे बेसिस पे आपको टाइम नहीं मिलेगा। तो जो जो बच्चा 4 घंटे ही पढ़ेगा वो बोथ ग्रुप कैसे देगा? बेसिक कैलकुलेशन कर लो, 12 मंथ्स हैं, इतने डेज हैं और 4 आवर्स हैं, तो आप देखोगे तो it does not end up, उतना आपको टाइम नहीं मिलेगा कि आप बोथ मॉड्यूल पूरा स्टडी करके रिवाइज करके अच्छे से मतलब पास हो जाओ, ठीक है। चांसेस कम है, 1000 में से एक आध बच्चा करेगा तो उसको मैं काउंट नहीं करता, चांसेस बहुत कम है और मैं किसी को रिकमेंड नहीं करूंगा। तो फिर आपको सिंगल सिंगल करके देना पड़ेगा, ठीक है। तो जो ट्रेनिंग कर रहे हैं उनको पहले माइंड क्लियर करना पड़ेगा कि मुझे सिंगल सिंगल करके देना है। दूसरा है जो मैं भी आपको कह रहा था, क्वालिटी। आपको ये ध्यान देना पड़ेगा क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज नहीं होनी चाहिए, आपको बैलेंस करते आना चाहिए। अगर आपको आता है बहुत बढ़िया, कोई भी दिक्कत नहीं है, आपको बैलेंस करते आना चाहिए। मैक्सिमम बच्चे जो मैंने देखे हैं वो डायलेमा में ही टाइम वेस्ट कर देते हैं। पढ़ाई में उनका पूरा मन रहता है, दिमाग पढ़ाई पे रहता है, पर वो ट्रेनिंग में पढ़ाई के बारे में ही सोचते रहते हैं। वो ट्रेनिंग पे उतना ध्यान नहीं दे पाते, ट्रेनिंग को पॉजिटिवली नहीं ले पाते, क्योंकि पूरा दिन उसी में निकल जाता है, तो आपकी पढ़ाई रह जाती है। और आपको पता है कि पास होना भी जरूरी है, ट्रेनिंग करना भी जरूरी है, ठीक है। तो ये बैलेंसिंग काफी बच्चे नहीं कर जाते हैं। और दूसरी बात मैं आपको बता दूं, ट्रेनिंग में कोई ब्रेक नहीं मिलती।
ट्रेनिंग में कोई ब्रेक नहीं है। आप अपनी इच्छा से हफ्ता दस दिन छुट्टी ले लो, पंद्रह दिन ब्रेक ले लो, एक महीना ब्रेक ले लो, ऐसा मिलता नहीं है। प्रैक्टिकली ऐसा मिलता नहीं है, कोई ब्रेक नहीं है। कंटिन्यूअस 21 मंथ्स ये चलते ही रहेगी। आपकी पढ़ाई हो रही है नहीं हो रही है, आपके अटेम्प्ट्स में आप पास हो रहे हो नहीं हो रहे हो, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, ब्रेक नहीं मिलता इसमें, ठीक है। और पढ़ाई जो आपको एक हॉलीडे मिलेगा वो भी बहुत ही कम मिलेगा। हॉलीडे बिफोर एग्जाम्स जो होते हैं काफी कम मिलते हैं, फर्म टू फर्म डिपेंड करेगा, कोई सात दिन, कोई पंद्रह दिन, कोई मैक्सिमम एक आध महीना भी देते होंगे, I don't know, एक महीने से ज्यादा मैंने सुना नहीं है, ठीक है। हॉलीडे बिफोर एग्जाम वो भी काफी कम है, तो इस वजह से भले आप सिंगल ग्रुप दे रहे हो बट स्टिल आखिरी में उतना समय नहीं मिलता, तो आप अच्छे से प्रिपेयर करके नहीं दे पाते हो, ठीक है। तो ये सारे प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, ये सारे इश्यूज हैं, क्योंकि टाइम का काम टाइम ही करेगा। मतलब जितना समय पढ़ना है, जितना कंटेंट पढ़ना है, जितने बार रिवाइज करना है, राइटिंग प्रैक्टिस करनी है, वो करनी ही पड़ती है। उसका कोई ऑप्शन नहीं है, सब्सटीट्यूट नहीं है कि मोटिवेशनल वीडियो देख के मैं अब राइटिंग प्रैक्टिस नहीं करूंगा, मैं अच्छे से मशीन के टाइप लिख के आ जाऊंगा, ऐसा होगा नहीं। हर चीज को टाइम देना पड़ता है और वो मिनिमम टाइम रिक्वायरमेंट है, उसको आप कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये सारी बातें सोचनी आपको पड़ेगी अच्छे से, क्योंकि एक बार आप गए इतनी आसानी से ट्रेनिंग की ट्रांसफर भी नहीं मिलती, ट्रेनिंग बंद भी नहीं होती, वहां से आप निकल नहीं पाओगे अनलेस वो आपके कोई रिश्तेदार हैं या पहचान वाले हैं जिनसे आप बातचीत करके कर सकते हो, तो अलग बात है। कोई पहचान नहीं है तो कोई वहां पे कोई चीज आपकी नहीं देखी जाएगी, ठीक है। क्लियर है क्या? तो इन सारे रीजंस के वजह से मुझे लगता है कि बच्चे को ट्रेनिंग आफ्टर प्रोफेशनल करनी चाहिए, ठीक है। इससे क्या होगा, टाइम ज्यादा लगेगा, ठीक है, टाइम ज्यादा लग सकता है, क्योंकि जो लोग साथ-साथ में करेंगे उनका भी पास होगा नहीं होगा वो भी पता नहीं है। वो हम अज्यूम कर रहे हैं कि भाई दो साल का ट्रेनिंग है तो एक एक ग्रुप करके निकल जाएगा। काफी बच्चों का वो भी नहीं निकलता और वो ट्रेनिंग के बाद भी अटेम्प्ट देते रहते हैं। मतलब हमारे सीए में भी ऐसा होता है, सीएस में भी काफी बच्चों का मैंने ऐसे देखा है, ठीक है। तो यहाँ हम नॉर्मली अज्यूम कर लेते हैं कि यार इतना समय, इतने चार अटेम्प्ट है तो दो ही ग्रुप है निकल जाएंगे, पर ऐसा कोई उसकी भी गारंटी नहीं है कि वो दो साल में ट्रेनिंग प्लस पढ़ाई प्लस आप पास हो जाओगे। ये हम नॉर्मली अज्यूम कर लेते हैं, पर उससे भी ज़्यादा समय लग ही सकता है वहां पे भी, ठीक है। तो आफ्टर प्रोफेशनल करोगे तो एक तो आपकी पढ़ाई अच्छे से होगी, ठीक है, पढ़ाई अच्छे से होगी प्लस आपकी ट्रेनिंग भी अच्छे से होगी।
अगर आप प्रोफेशनल पास होके ट्रेनिंग करने जाते हो, एक तो आपकी जो फर्म्स, आपका जो अपॉर्चुनिटी होता है वो वैसे ही बढ़ जाता है। प्रोफेशनल पास बच्चे बहुत ज़्यादा फर्म्स को चाहिए होते हैं, बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी आपको मिलेगी, क्योंकि आप ऑलमोस्ट सीएस हो, पास हो गए हो, बस ट्रेनिंग करनी है और मेंबरशिप आपको मिल जाएगी। तो वो ट्रेनिंग अलग ही होती है। प्रोफेशनल पास करने के बाद जब आप ट्रेनिंग करोगे वो अलग ही ट्रेनिंग होती है, बहुत बेनिफिट्स होते हैं उसके अलग से। और फिर आप सिर्फ ट्रेनिंग करोगे, सोच के देखो, बिना टेंशन अगर मैं 21 मंथ्स ट्रेनिंग करूंगा, बिना पढ़ाई के टेंशन के, बिना हर छः महीने में एग्जाम देने के टेंशन से अगर मैं बिना उसके ट्रेनिंग करूंगा, तो सोचो मेरी क्या एनर्जी लेवल होगी, मैं क्या एक्साइटेड के तरीके से मैं वो ट्रेनिंग को अप्रोच करूंगा। सोच के देखो, बहुत फर्क है, बहुत फर्क है। तो इसीलिए मुझे लगता है कि यार दोनों में तो मैंने देखा ही है, प्रेशर में आके बच्चे ठीक से नहीं कर पाते हैं, लेकिन मुझे लगता है ये दोनों आप करोगे तो टाइम तो ज़्यादा लगेगा ही, ठीक है, टाइम ज़्यादा लगेगा, बट कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा। आप जो बनोगे ना वो बहुत ही मतलब अलग ही टाइप के COMPANY SECRETARY बनोगे कि पढ़ाई आपकी ऑलरेडी हो चुकी है, पूरी पढ़ाई हो चुकी है, और वो ट्रेनिंग में जब आप खुद अप्लाई करोगे तो वो भी एक बहुत अलग है, क्योंकि एग्जीक्यूटिव लेवल पे आपको पूरा नॉलेज नहीं है, आपको अभी भी आधा ही नॉलेज है, आधा नॉलेज तो अभी आप प्रोफेशनल में लेने वाले हो, तो उतना नॉलेज होता भी नहीं है कि आप एग्जीक्यूटिव के बाद वो ट्रेनिंग में उतना अप्लाई करो। प्रोफेशनल के बाद लेकिन जब आप जाते हो तो आपको बहुत ज़्यादा अप्लाई करने के लिए चीज़ें होती हैं, बहुत अच्छे से आप थ्योरी प्रैक्टिस को अप्लाई कर पाते हो और बहुत अच्छे से टाइम दे पाते हो। मेरा एक्चुअली कंसर्न टाइम का ही है, मैं नहीं चाहता कि बच्चे ट्रेनिंग को एज अ फॉर्मेलिटी ले लें कि चलो रोज आठ घंटे जाना ही है, दो साल ये निकालने ही है, निकाल लेते हैं। तो ये मुझे लगता है ये फिर आपका पर्पस डिफीट हो जाएगा। COMPANY SECRETARY आप जो बनोगे, जो क्वालिटी आपकी होगी वो उतनी अच्छी नहीं आएगी। डिग्री मिल जाएगी, डिग्री मिल जाएगी, लेकिन आप में वो स्पार्क नहीं होगा, आप में वो एप्लीकेशन नहीं होगा, आप में वो ग्रिप नहीं होगी, तो आपको बहुत दिक्कत होगी लाइफ में, ठीक है। तो ये ओवरऑल मेरा ओपिनियन है, ठीक है। तो एक अलग से मैं वीडियो बनाऊंगा जिन बच्चों को स्टिल ट्रेनिंग स्टार्ट करनी ही है, हमको सर कोई फर्क नहीं पड़ता इससे, हमको करना ही करना है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो मैं आपको ट्रेनिंग का पूरा एक सेपरेट वीडियो बताऊंगा, ईडीपी कैसे करते हैं, ठीक है, कैसे कब कैसे ढूंढते हैं या कैसे करने हैं, पोर्टल क्या है, ट्रेनिंग कहाँ कहाँ ट्रेनिंग आप कर सकते हो, सीएलडीपी का बेसिक स्ट्रक्चर क्या है, ठीक है, सारा जो बेसिक जितना मुझे पता है वो मैं बताऊंगा। और उसमें मैं ट्रेनिंग जिनको करना ही है तो फर्म में करें, प्रैक्टिसिंग पीसीएस के पास करें या कंपनी में करें, ये भी बहुत बड़ा डिबेट होता है। फिर कुछ कुछ लोगों को ट्रेनिंग से एग्जम्पशंस भी होते हैं, बहुत ही एक्स्ट्रॉर्डनरी है, नॉर्मल आप लोगों को कोई एग्जाम्पशन नहीं होता है। वर्किंग प्रोफेशनल या कोई अदर क्वालिफिकेशन वाले लोग हैं उनको कुछ कुछ एग्जाम्पशंस होते हैं, वो भी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो ये सब है। तो मैं एक सेपरेट पूरा ट्रेनिंग का एक सेपरेट वीडियो पूरा मैं आपको आईसीएसआई के मटेरियल से पूरा देख के बताऊंगा कि छुट्टियां कितनी हैं, ट्रांसफर के रूल्स क्या होते हैं, क्या टाइम्स होते हैं, मिनिमम कितना टाइम ट्रेनिंग में आपको देना पड़ेगा, वो सारी बातें मैं आपको अच्छे से एक सेपरेट वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। इलेक्टिव सब्जेक्ट्स मैंने आपको बता दिए, ठीक है, सीएसआर एंड आईबीसी, ठीक है। तो I think majority चीज़ें मैंने कवर कर ली हैं। फिर एक आता है आपका एग्जाम फॉर्म, वो तो अब आपको पता ही है, आप एग्जीक्यूटिव पास हो गए हो। एग्जाम फॉर्म्स जून एग्जाम्स के कब खुलते हैं, ठीक है, आपको पता ही होगा। तो ये ट्वेंटी सिक्स्थ फेब 2025 से ओपन होंगे और विदाउट लेट फी आप भर सकते हो up to twenty fifth March without late fee, और विथ लेट फी आप नाइन्थ, नाइन्थ ही होगा, ठीक है, नाइन्थ अप्रैल, नाइन्थ अप्रैल 2025 तक भर सकते हो, ठीक है। और एग्जाम फॉर्म की फ़ी भी बढ़ चुकी है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि अभी एग्जाम फॉर्म की फ़ी क्या चल रही है, ठीक है। एग्जाम फॉर्म फी जो है वो है 1800 पर ग्रुप, ठीक है, 1800 पर ग्रुप। तो बोथ ग्रुप वालों को 3600 लगेंगे, ठीक है, बोथ ग्रुप वालों को 3600 आपको एग्जाम फॉर्म फी अलग से भरनी पड़ेगी, ठीक है। और लेट फी लगती है तो वो होती है 250 रुपीज़, ठीक है, 250 रुपीज़ एक्स्ट्रा आपको भरने पड़ते हैं। क्लियर है क्या? तो I think आपको मैंने मेजोरिटी चीज़ें बता दी हैं, रजिस्ट्रेशन के डेट्स, रजिस्ट्रेशन की फीस, एग्जाम फॉर्म के डेट्स, एग्जाम फॉर्म की फीस, फिर आपको प्री एग्जाम के बारे में बता दिया, ऑडियो भी बता दिया, सब्जेक्ट्स बता दिए, इलेक्टिव्स बता दिए कौन से आपको लेने चाहिए, ट्रेनिंग के बारे में आपको बता दिया, ट्रेनिंग के क्या क्या ऑप्शंस हैं, कब करना है, क्या है, और जिनको करना है फिर मैं अलग से एक वीडियो आपको बता दूंगा, ठीक है। I think इतना अभी आपको जानना जरूरी है, ठीक है। चलिए, thank you so much. और ट्रेनिंग का एक सेपरेट वीडियो आ जाएगा, अपने आप ही मैं डाल दूंगा, आप टेंशन मत लो, ठीक है। चलिए, thank you so much, do like the video, और कुछ और आपके मन में सवाल होंगे तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो जो मैंने इस वीडियो में कवर नहीं किए हैं, ठीक है। Thank you so much.